बिहार के महासियासी ड्रामा में महागठबंधन और मुख्य विपक्षी पार्टी भाजपा के बीच सहमत के खेल में ऐसा लग रहा है कि भाजपा अब महागठबंधन पर हावी होता जा रहा है। नमस्कार, मैं संजीव सुमन और आप देखना शुरू कर चुके हैं news24bite. जी हाँ, बिहार की जो राजनीतिक हालात अभी बनी हुई है उससे तो ऐसा लग रहा है कि बिहार में महागठबंधन की सरकार जब से बनी है और उसका अभी एक महीना पूरा भी नहीं हुआ है और जिस तरीके से महागठबंधन का एक विकेट गिरा है, मेरे कहने का मतलब है जो कानून मंत्री थे कार्तिकेय कुमार, जिनकी अभी-अभी इस्तीफा हुआ है और नीतीश कुमार ने यह बात जरूर कह रहे हैं कि उनका इस्तीफा हमने मांगा था और तब वो दिए हैं, लेकिन रणनीतिकार यही बता रहे हैं कि राजद के को इस इस्तीफे की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन राजद अपनी इमेज बनाने के लिए और इमेज बचाने के लिए और जनता के बीच अपनी पॉजिटिव इमेज देने के लिए वे उनके मंत्रालय को बदलने की बात कह रहे थे और बाद में नीतीश कुमार ने उनका जो कानून मंत्रालय था उससे उनको गन्ना उद्योग मंत्रालय में भेज दिया। लेकिन शाम होते होते कार्तिकेय कुमार खुद नीतीश कुमार यानी कि खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पे जाकर अपना इस्तीफा दे दिए और उसके बाद में वे उनके वो बाद में वे कहे कि हमने मीडिया के ट्रायल से परेशान होकर ऐसा होकर मैंने इस्तीफा दिया है। लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो भाजपा का प्रेशर पॉलिटिक्स, साथ ही साथ मीडिया के तरफ से प्रेशर और साथ ही साथ राजद के जंगल राज जंगल राज का नारा, इन सब के बीच में नीतीश कुमार एक तरीके से परेशान हो चुके थे और राजद अपने जंगल राज के इमेज को सुधारने के लिए कार्तिकेय कुमार का मंत्रालय बदलवाए थे, लेकिन कार्तिकेय कुमार नाराज होकर अपना इस्तीफा दे दिया है। लेकिन सबसे अंदरूनी खबर यही है कि कार्तिकेय कुमार का इस्तीफा इस कारण भी हुआ है और उन्होंने अपने पद से इस्तीफा इसलिए भी दिया है क्योंकि मोकामा यानी कि जो अभी आपका अनंत सिंह का जो क्षेत्र है जहां से अभी चुनाव होने वाले हैं, उपचुनाव बाईपोल, शायद अनंत सिंह का टिकट वहां से काट दिया गया है, इससे भी वे नाराज चल रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्तिकेय कुमार अनंत सिंह के सबसे करीबी माने जाते हैं और उन्हें कार्तिक मास्टर भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि वे पहले पॉलिटिक्स में आने से पहले वे एक टीचर हुआ करते हैं थे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो कार्तिकेय कुमार कुछ भी बोले, महागठबंधन जो भी बोले, लेकिन एक सबसे बड़ा कारण यह भी सामने निकल कर आ रहा है कि अनंत सिंह का मोकामा से टिकट काट दिया गया है, क्योंकि अब अनंत सिंह राजद के लिए नहीं बल्कि अब वे महागठबंधन के लिए एक गलत व्यक्ति हैं। कारण कि रा, राधा नीतीश कुमार और अनंत सिंह के बीच में छत्तीस का आंकड़ा है और नीतीश कुमार कभी भी अनंत सिंह को राजद के टिकट से वहां पे बाईपोल में उतरने का मौका नहीं दे सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अनंत सिंह के ऊपर जो आरोप आ लगे थे उसके चलते उनका विधानसभा सदस्यता रद्द हो चुकी है। तो उसके बाद वहाँ पे बाईपोल हो रहा है और उस बाईपोल को वहाँ पे उनकी पत्नी चुनाव लड़ने वाली है और जिन्हें महागठबंधन के तरफ से टिकट नहीं देने की बात निकल कर आ रही है, लेकिन अभी इसके बारे में पूरी खबर नहीं मालूम हुई है, यानी कि सूत्रों से ही जानकारी मिल रही है कि उनका टिकट वहां से काट दिया गया है। उसी के बाद में भी कार्तिकेय कुमार इससे भी नाराज़ चल रहे थे। साथ ही साथ महागठबंधन अपना इमेज साफ सुथरा रखने और खासकर राजद जो जंगल राज का आरोप उनके ऊपर लग रहा है उससे भी बचने की कोशिश कर रहे थे। इन सब में कार्तिकेय कुमार का बलि चढ़ा दिया गया, लेकिन इस सब परिस्थितियों से भाजपा की बल्ले बल्ले है, क्योंकि भाजपा जो चाह रही थी वो उनको मिल गया है। और इस तरह से बिहार में वे जो पैगाम या जो वह जो आवाम को जो नसीहत या पैगाम कर लीजिए देना चाह रहे थे उसमें वे सफल भी हो गए हैं। और इससे यही साबित हो रहा है कि आने वाले समय में नीतीश कुमार नित्य महागठबंधन को बिहार में सरकार चलाना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। कुल मिलाकर देखा जाए तो आने वाले समय में बिहार की राजनीति किस करवट बदलेगी, किस करवट बैठेगी, इन सब पे हमारी नज़र है। और साथ ही साथ महागठबंधन की तरफ से एक बहुत बड़ी मांग उठी है, जिसको सुनने में आ रहा है कि जदयू ने इनकार कर दिया। वो बातें क्या हैं सभी मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको हमारे यह कंटेंट पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल news24bite को जरूर सब्सक्राइब कर।